हालो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे ये रोज लड का निसे बनाना बहुत ही आसान है तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं यहाँ पर हमने इस तरीके से सबसे पहले हमने क्या करना है यहाँ पर इस तरीके से फैबरिक के दो पीस के ले रहने है यह देखिए इस तरीके से मैंने फैबरिक के दो पीसे लिये हैं जिसके लंबाई और चोड़ाई में आप बता देती हूँ यहाँ पर मैंने बड़े वाले पीस की लंबाई और चोड़ाई पांच इंच रखी है यह देखिए और छोटे वाले जो कपड़ा है मारा उसका मैंने यहाँ पर चार इंच लंबाई में और चार इंच उड़ाई में लिया है अब क्या करेंगे हम चोटे वाले पीस को हटाकर रख देंगे और बड़े वाले पीस को हम ले ले लेंगे और मैंने यहाँ पर मारकेट से डोरी ली है आप चाहें तो कपड़ गोरी को बना सकते हैं अब हम क्या करेंगे, फैब्रिक को इस तरीके से triangle shape में fold कर देंगे, यह देखिए, इस तरीके से हमने फैब्रिक को triangle shape में fold कर लेना है, इसके बाद हमें क्या करना है, जो हमारी डोरिया इसे हम इस तरीके से एकदम बीच में रखेंगे, यह देखिए, इस तरीके से एकदम बी इसी तरीके से फॉल्ड कर लेंगे यह देखे और यहां से हम शिलाई लगा देंगे ताकि हमारी डोरी फिक्स हो जाए और इदर उदर भागे न तो चलिए हम इसमें सिलाई लगा लेते हैं पहले यहां पर आप देख सकते हमने सिलाई लगा लिया है सिलाई लगाने के बाद अब हम क्या करेंगे यहां पर इसे इस तरीके से पूरा एकदम पकड़ लेंगे दोनों साइड में यह देखे इस तरीके से एकदम सिकोड़ कर पूरा पकड़ लेंगे इस तरीके से पकड़ने के बाद इस पर हम पूरा सिलाई लगा लेंगे इस तरीके से हम पकड़ लेंगे अक्दम पूरा दोनों साइट का और अच्छे से गदम सिलाई लगा लेंगे यहाँ पर मैंने सिलाई लगा लिया आप देख सकते हैं और हलका हमारा रोश शेप में आ गया है अब हम क्या करेंगे इस अक्ष्टा कपड़े को कट कर देना है यहाँ पर रेक्ष्टा कपड़ा कट करने बाद हमारा जो छोटा वाला पीस था उसे हम लेंगे और उसे भी हम इस तरीके से ट्रैंगल शेप में फोल कर लेंगे जो हमारा छोटा वाला कपड़ा हमने चार इंच का कट किया तो उसे हम इस तरीके से ट्राइंगल शेब में फोल कर लेंगे और यह वाला जो हमारा पीस है इसे हम इस तरीके से उल्टा करेंगे और इस पे बीच में इस तरीके से आधा इंच बाहर निकाल कर रख लेंगे यह देखे इस तरीके से हमने इसे आधा इंच बाहर निकाल कर रख लेना है और उसी तरीके से जो हमने पहले प्रोसेस किया था इस कोने को पकड़ना है और यहां से फोल कर लेना है और यहां से फोल कर लेना है यह देखिए अब सेम प्रोसेस जो हमने पहले वाले कपड़े के साथ किया था सेम प्रोसेस के साथ हम यहां पर भी इसे करेंगे और अब सिलाई लगा लेंगे यह देखिए इस तरीके से हमने यहां पर सिलाई लगा लेना है सिलाई लगाने के बाद फिर से हमने जो यह हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक हो रहा है इसे हम कट करके निकाल देंगे यह देखें इस तरीके से हमने एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है हमारे उसे हम कट करके निकाल देंगे अब हमने क्या करना इस तरीके से हमने सुई लेना है फैब्रिक को यहां पर इस तरीके से सिल लेना यह देखें आप चाहें तो आप आप चाहें तो इसे मसीन से भी सिल सबते हैं बट यहां पर मैं सुई से सिल रही हूँ यह देखें इस तरीके से यहां पर आपको सिल लेना है इस तरीके से सिलने के बाद हम क्या करेंगे यहां पर यह देखिए इस तरीके से इस धागे को खीचेंगे यह देखिए इस तरीके से हमने धागे को टाइटली खीच लेना एकदम और इसे बान देना है यह देखें इस तरीके सिदब टाइट हमेंसे खीचना है और घुमा कर बान देना है आप इसे जितना टाइट बान देगे हमारा रॉज लटकन उतना ही अच्छा बन कर तैयार होगा तो यहाँ पर मैंने इसे बहुत ही टाइट ले खीच कर बान देआ है अब हमने रोज लटकन को open करके आपको दिखाते हैं अब इस धागे को हम cut कर लेंगे यहाँ पर हमारा रोज लटकन बनकर तयार हो चुका है अब हम इसे नीचे की side में open कर लेंगे यह देखे इस तरीके से हमने अराम से इसे खीच लेना है नीचे के side ये पहली कली हो गई हमारी ये देखिए हमने पहली कली इस तरीके से खीच लेना है आप हमने सेकेंड वाली कली को भी नीचे की साइड में खीच लेना है यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा रोज लटकन बनकर तयार है आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो और हिल्थ पुल लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सस्क्राइब करें फिर मिलते हैं आप से नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें बाई